हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Poco c3 phone में आप लोग network problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में जो network problem देखने को मिल रहा है, आप लोग कॉल कर रहे हो और कॉल में जो वॉइस क्वालिटी है वो एकदम अटक अटक के आ रहा है, कॉल में जो आप लोगों को जो अच्छी तरीके से सुनाई भी नहीं दे रहा है, आवाज़ जो है वो अटक अटक के आ रहा है। उसके बाद आपका जो है नेटवर्क का डंडिया है वो भी एकदम कम हो गया है, कॉल जो है कभी-कभी लगता भी नहीं, मतलब आपके फ़ोन में जो है network problem देखने को मिल रहा है। तो इस network problem को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो network problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर एक SIM card and mobile networks का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जिस भी सिम में आप लोगों को network problem देखने को मिल रहा है आप लोगों को उस सिम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि यूज़ वोल्टी का ऑप्शन है। तो अगर आपके फ़ोन में जो है ये यूज़ वोल्टी का ऑप्शन ऑफ होगा तो आपको जो है यहाँ पर से इसको ऑन कर देना है। ये ऑन रहने से क्या होता है गाइस, आपका जो कॉल करने पर जो वॉइस क्वालिटी होता है वो इम्प्रूव हो जाता है, कम्युनिकेशन क्वालिटी भी यहाँ पर इम्प्रूव हो जाता है। तो इसलिए आप लोगों को इस यूज़ वोल्टी के ऑप्शन को हमेशा ऑन करके रखना है। उसके बाद यहाँ पर एक और एक ऑप्शन है गाइस एक्सेस पॉइंट नेम्स का। तो इस एक्सेस पॉइंट नेम्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसको गाइस शॉर्ट फॉर्म में एपीएन सेटिंग बोलते हैं। तो हमें जो है इस एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। रीसेट करने के लिए देख सकते हैं नीचे एक रीसेट का ऑप्शन है यहाँ पर। तो रीसेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर जो आप लोगों का एपीएन सेटिंग है वो कम्प्लीटली रीसेट हो जाएगा। और एपीएन सेटिंग रीसेट होने के बाद आपका जो network problem है वो 100% सॉल्व हो ही जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Poco c3 phone में network problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।